Hello friends, welcome to Let's Crack Exam. आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं D.El.Ed second and fourth semester का English, जिसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है आपके ग्रामर्स में, जिसे compound एंड complex sentence कहा जाता है। याद रखिए कि इसी को एक और नाम से जानते हैं ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ द सेंटेंसेस, कि सेंटेंसेस में ट्रांसफॉर्म कैसे करते हैं, बनाते कैसे हैं उसको, एक सेंटेंस से दूसरे सेंटेंस में कैसे ट्रांसफॉर्म किया जाता है। इसी चीज को हम आज पढ़ेंगे पूरी डिटेल्स में। और इस टॉपिक का introduction पार्ट है एंड मैं आपको बता दूं compound sentence का जो पार्ट है आपका वो नेक्स्ट टू वीडियो में, एंड आपका complex sentence का जो पार्ट है वो नेक्स्ट टू वीडियो में, मतलब टोटल के टोटल चार पांच से छह वीडियो यानी इस हफ्ते में आपकी फिनिश हो जाएगी ये पूरा का टॉपिक। फिर नेक्स्ट ऐसे पूरे सारे टॉपिक हम कवर करेंगे। English काफी लेंदी होती है, so I will request you कि पहले जाके सारे टॉपिक अच्छे से आप पढ़ना शुरू करो, क्योंकि आपके क्वेश्चन कहाँ से आते हैं ये कोई फिक्स नहीं है। सो इसके लिए आप लोगों को कंटिन्यू पढ़ना होता है। और सबसे बड़ी चीज कि मैं आपको जो भी टॉपिक कराऊंगा उससे रिलेटेड Exercise दूंगा, तो आपको ध्यान रखना है Exercise को जरूर से जरूर लगाना है। Exercise तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। अगर, अगर आप Exercise करना शुरू कर दोगे तो आपको कॉन्फिडेंस आता है। किस चीज का कॉन्फिडेंस आता है? कि आप क्वेश्चन को एग्जाम में भी कर पाओगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है Exercise को करना। चलिए देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं हम अपने सेशन को। तो हमारा जो पहला पार्ट आता है introduction पार्ट, इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे? सिंथेसिस। देखो एक वर्ड आता है सिंथेसिस, इसका मतलब क्या होता है मैं आपको समझा देता हूं। हिंदी में इसे संश्लेषण बोलते हैं। अब देखो इस सिंथेसिस का मतलब क्या होता है, क्या काम होता है इसका। जिस तरह से संश्लेषण का विलोम अगर आप पढ़े होगे विश्लेषण, जिसे English में एनालिसिस बोलते हैं। देखो याद रखो, मैं अगर कोई भी चीज आपको बता रहा हूं ना, तो उससे आपको ये ध्यान रखना है कि आपको उसे लिखते जाना है। अगर उसकी स्पेलिंग आपको नहीं पता है तो वो आपको लिखते जाना है। तो एनालिसिस का अपोजिट होता है सिंथेसिस और सिंथेसिस का अपोजिट होता है एनालिसिस। विश्लेषण का मतलब होता है कि हम उसका पार्ट पार्ट खोल देंगे। मतलब मान लो कोई सेंटेंस दिया है, ठीक है, जैसे लिखा गया है सीता, सीता रीड्स बुक। बहुत ध्यान से समझिएगा, मैं बहुत अच्छे तरह से समझाने वाला हूं। सीता रीड्स बुक। अब इसको जब हम विश्लेषण करेंगे, एनालिसिस करेंगे सेंटेंस पे, देन हम कह सकते हैं कि सीता हमारा नाउन है, ठीक है, रीड हमारा क्या है, वर्ब है, एंड हम कह सकते हैं बुक हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो हमने इसको क्या कर दिया, एनालिसिस कर दिया इस सेंटेंस पे। बट जब हम इन्हीं सबको जोड़ देते हैं, बहुत ध्यान से समझना, जब हम नाउन, वर्ब और ऑब्जेक्ट को जोड़ देते हैं तो हम सिंथेसिस कर देते हैं। इसी तरह से कहा गया है कि जब दो सिंपल सेंटेंसेस को ऐड किया जाता है एक सिंपल सेंटेंस में, जब दो सिंपल सेंटेंसेस को ऐड किया जाता है एक compound sentence में, जब दो सिंपल सेंटेंसेस या उससे ज्यादा सेंटेंसेस को ऐड किया जाता है complex sentence में, उसी प्रोसेस को सिंथेसिस कहा जाता है। ये ध्यान रखिएगा। तो मैंने आपको हिंदी में आपको समझाया बहुत अच्छे से, आई होप आपको समझ में आया। देखो आपको लेक्चर सारे English में मिलेंगे, क्योंकि उसका रीजन ये है कि आपको देना है English का एग्जाम, आप एग्जाम दोगे किसका, English का। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे कि आपको एग्जाम English का देना है, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपको English आनी चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कि अगला क्या है हमारे सामने। तो जैसा कि लिखा गया synthesis is the opposite of analysis, मैंने आपको अभी समझाया, synthesis is the opposite of analysis and means to combine a number of a simple sentences। याद रखना कि कंबाइन अ नंबर ऑफ मतलब एक नहीं, एक से ज्यादा, एक नम, अ नंबर ऑफ का मतलब होता है, देखो ये फ्रेज होता है, याद रखना इस चीज को, ये जो मैं कर रहा हूं ना ये फ्रेज होता है, और इसका मतलब क्या होता है कि एक से ज्यादा, क्या होता है, एक से ज्यादा। तो ये ध्यान रखना है, a number of simple sentences into one one new sentence. तो जब हम कभी भी एक से ज्यादा सिंपल सेंटेंसेस को एक नए सेंटेंस में कन्वर्ट करते हैं, और वो नया सेंटेंस कैसा होना चाहिए, सिंपल होना चाहिए, compound होना चाहिए, या फिर किस में बदल दें हम, complex में बदल दें, तो ऐसे सेंटेंसेस को हम कहते हैं कि सिंथेसिस किया गया है, या हम उनको क्या किए हैं, जोड़े हैं। सिंथेसिस का मतलब सीधा समझो कि संश्लेषण करना, एनालिसिस का मतलब होता है विश्लेषण करना, सिंथेसिस का मतलब होता है जोड़ना, एनालिसिस का मतलब होता है तोड़ना। <laughs> समझ में आया? चलिए आगे, जैसे यहाँ पे दिया गया है बनावट के आधार पर। देखो ऐसे तो सेंटेंसेस बहुत टाइप के होते हैं, जैसे आप लोग पढ़े होंगे इंट्रोगेटिव सेंटेंस, निगेटिव सेंटेंस और अफर्मेटिव सेंटेंस, इस तरह से बहुत पढ़े होंगे, इंपरेटिव सेंटेंस, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। तो ये सब किसके आधार पे है, ये सब हैं, ये बनावट के आधार पे नहीं होते हैं, ये आपकी सिचुएशन यानी कि कह सकते हो कि कंडीशन, बोलने के स्पीच के आधार पे होते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो होते हैं वो बनावट के आधार पे होते हैं। तीन तरह के सेंटेंस होते हैं। नंबर फर्स्ट होता है सिंपल सेंटेंस, जिसे हिंदी में क्या कहते हैं, साधारण वाक्य कहते हैं। बहुत ध्यान से पढ़िएगा तभी आपको ये compound और complex sentence पूरा क्लियर होगा। हिंदी में क्या कहते हैं इसे, साधारण वाक्य कहते हैं। दूसरा होता है compound sentence, जिसे हिंदी में संयुक्त वाक्य कहते हैं। एंड तीसरा होता है complex sentence, जिसे हिंदी में हम मिश्रित वाक्य कहते हैं। और ये सारी चीजें आपको हिंदी में भी पढ़ने को मिलती होंगी और ये सारी चीजें आपको संस्कृत में भी पढ़ने को मिलती होंगी, और वही चीज आपको यहाँ पे पढ़ने को मिली है। तो याद रखिएगा सबसे पहली चीज कि बनावट के आधार पर कितने प्रकार के सेंटेंस होते हैं, तीन प्रकार के सेंटेंस होते हैं। कितने प्रकार के सेंटेंस होते हैं, तीन प्रकार के सेंटेंस होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर? कौन कौन से? Simple sentence, compound sentence and complex sentence, ठीक है।
आइए देखते हैं। Combine simple sentences into a single simple sentence. जब हम कभी भी एक से ज्यादा सिंपल सेंटेंसेस को एक केवल एक सिंपल सेंटेंस में कंबाइन करते हैं तो ऐसी चीजों को हम किस किस बेस पे कर सकते हैं, बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। ये ऐसा टॉपिक है जो आपके सिलेबस में नहीं है, इसलिए मैंने इसको डिराइव नहीं किया है। काफी अच्छा और काफी लेंदी टॉपिक है। अगर आप लोग कभी सुपर TET TET की प्रिपरेशन कर रहे हो ना, तो ये टॉपिक्स आपको पढ़ाए जाने हैं अगर आप English उसमें ले रहे हो, ठीक है। अब देखो ध्यान से करना क्या होता है, ये किस किस के बेस पे कन्वर्ट होते हैं, तो use of participle, use of nominative absolute, use of infinitive, use of noun और phrase in apposition, use of preposition with noun और gerund by using adverbs and adverbial phrase, by using adjective और अ कंजंक्शन। तो इतने तरीके से हम किसी भी सिंपल सेंटेंसेस को एक सिंपल सेंटेंस में बदल सकते हैं। जैसे एग्जांपल दिखाता हूं आपको, जैसे देखो दो सेंटेंस लिखा गया ना यहाँ पे, सी Sarita took her food, Sarita went to school, Sarita ने खाना खाया और सरिता स्कूल गई। तो देखो होता क्या है कि ये दोनों सिंपल सेंटेंसेस है और इनको जब हम एक सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट करेंगे तो हमें इनमें से किसी का यूज करना है। इन जितने सात स्टेप्स आपको लिखे गए हैं इनमें से किसी एक चीज का यूज करके इन दोनों को एक सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट करना है। तो हम सबसे पहले यूज करेंगे यूज ऑफ पार्टिसिपल। तो यूज ऑफ पार्टिसिपल का कैसे करेंगे, तो आप देख सकते हो जैसा कि लिखा गया है, हैविंग टेकन हर फूड, अपना खाना खा करके Sarita went to school, Sarita school गई। ध्यान से रखना, कभी भी ध्यान रखिएगा, आप अगर कंजंक्शन का मेरा पार्ट पढ़े होगे, कंजंक्शन का मेरा वीडियो पढ़े होगे, तो आपको ये क्लियर हो रहा होगा कि जब हम सिंपल सेंटेंस बना रहे हैं तो हम किसी भी कंजंक्शन का यूज नहीं करते हैं। मैंने आपको कंजंक्शन पढ़ाते समय ही बताया था कि जब हम कंजंक्शन पढ़ते हैं या कंजंक्शन का यूज करते हैं तो उनसे हम दो तरह के सेंटेंस बनाते हैं। एक हम बनाते हैं compound sentence और दूसरा हम क्या बनाते हैं, complex sentence बनाते हैं। ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो हमने दो तरीके के सेंटेंस पढ़ने हैं, किसके बेस पे, कंजंक्शन के बेस पे, ठीक है। अदरवाइज जब हम सिंपल सेंटेंस बनाते हैं तो उनमें से हम इन केसेस का यूज करते हैं और ये केसेस के लिए आप लोगों के लिए मैं एक ऑफर लेके भी आया हूं दोस्तों, ध्यान रखिएगा कि मेरे ही चैनल पे आप दो सौ निन्यानवे रुपए की फीस को पे करके आप बहुत आसानी से, बहुत आसानी से पूरी जो भी सेमेस्टर होगा आपका, उस सेमेस्टर की मैथ, उस सेमेस्टर की English और उस सेमेस्टर का साइंस, इवन एसएसटी पूरा ब्रीफ में। ऐसा नहीं है कि मैं आपको भगा भगा के जैसे यूट्यूब पे पढ़ाया जाता है ऐसे पढ़ाऊंगा, पूरी ब्रीफ में। और साथ ही साथ आपके जितने Exercise होंगे आप वहां पे मुझे पूछ सकते हो, आप उन एक्सरसाइजों का एक एक एक्सरसाइजों का सोल्यूशन ले सकते हो मुझसे। तो वो ऑफर मैं बहुत जल्द लेके आने वाला हूं, जिसको मैं अपने फेस वीडियो के थ्रू आप सबके सामने डिस्कस करूंगा कि आप उस ऑफर में कैसे ज्वाइन कर सकते हो, कैसे अपने साथ लग सकते हो। तो ध्यान रखिएगा, मैं आपको बता दूं कि ऐसे जो भी ऑफर आएंगे आपके सामने, उन सब को आपके लिए मैं एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाऊंगा। तो अगर जो भी लोग रेडी होंगे वो मुझे टेलीग्राम चैनल पे एक बार जरूर बोलेंगे, sir I want to accept your offer. तो आपको मात्र दो सौ निन्यानवे, कहीं भी कोचिंग करने जाओगे ना इतने सस्ते में कुछ मिलता नहीं है, ठीक है। और सबसे बड़ी चीज कि कितने बैक लगते हैं ये हमें पता है, तो वो चीजें ना लगे और आपको नॉलेज अच्छी तरह से हो, क्योंकि जितना आप d.el.ed में पढ़ोगे उतना ही आपके TET के लिए, आपके सुपर TET के लिए और आपके CTET के लिए, सबके लिए आसान होगा। तो इन सब के लिए भी हम लोग एक बैच लाने वाले हैं, उसका भी बहुत कम मिनिमम प्राइस रखा जाएगा, पांच सौ निन्यानवे रुपए का। बहुत आसानी से आपको एक एक आपके एक एक डाउट का मैं क्लियर करूंगा, चाहे वो एक बच्चे का रहा हो चाहे दस का रहा हो, सबका एक एक क्लियर किया जाएगा। और इस ऑफर के लिए आप लोग रेडी रहिएगा। और अगर आप लोग रेडी हो तो प्लीज एक बार लाइव सेक्शन में जरूर बताइए, sir I want to I want this offer, sir I accept this offer. तो मैं इस चीज के लिए थोड़ा सा तैयारी भी बना रहा हूँ धीरे धीरे, और वहां पे सारी चीजें आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। और ये मंथली रहेगा, आपको नेक्स्ट मंथ नहीं मन कर रहा है पढ़ने का, आप ना छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आपका पढ़ने का मन कर रहा है फिर आप नेक्स्ट मंथ पे करो। तीन सौ रुपए कुछ नहीं है आज के दिन में। आप सोचो तीस दिन में हमने तीन सौ देने हैं, मतलब दस रुपए। दस रुपए में क्या चाहिए आपको? मैथ, English मैं सारी प्रोवाइड कराऊंगा, इवन एस एस टी को भी मैं प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम पढ़ेंगे आज फॉर्मेशन ऑफ compound sentences. तो फॉर्मेशन ऑफ compound sentences क्या होता है? दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंसेस में से compound sentences बनाना। तो जब दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंस आपके सामने लिखे जाएंगे तो उनसे हम compound सेंटेंस कैसे बनाएंगे, उसके लिए आपको कंजंक्शन पता होना चाहिए। पहली चीज तो compound सेंटेंस कितने प्रकार के होते हैं, वो दो प्रकार से बनाए जा सकते हैं, ध्यान रखिएगा। एक होता है कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन और दूसरा आपके रिलेटिव प्रोनाउंस या रिलेटिव एडवर्ब के बेस पे बनाए जाते हैं। कैसे, इस चीज को समझिएगा कि मैंने आपको कंजंक्शन का, मैं फिर से रिकमेंड करूंगा दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको नहीं समझ में आ रही है तो उसका सबसे बड़ा रीजन है कि आपने कंजंक्शन नहीं पढ़ा है। आप जाके कंजंक्शन का पूरा टॉपिक पढ़िए, बहुत अच्छे से मैं समझाया हूं कंजंक्शन को। कंजंक्शन में मैंने आपको टू टाइप्स ऑफ कंजंक्शन बताए हैं, अगर आप वहां पे ध्यान दोगे तो मैंने टू टाइप्स ऑफ कंजंक्शन बताए हैं, जिसमें एक मैंने बताया आपको कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन और दूसरा मैंने आपको बताया था सब ऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। याद रखिए कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन का यूज हम किसमें करते हैं, compound सेंटेंस को बनाने में। ऐसे याद कर लो, देखो मैं स्ट्रक्चरल इसलिए बता रहा हूं। एंड सब ऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन का यूज करते हैं हम complex सेंटेंस को बनाने में। तो ये ध्यान रखना है आपको। ये सब चीजें आपकी क्लियर रहेंगी तो आप कभी भी एग्जाम में ना कंफ्यूज नहीं होगे।
और TET का एग्जाम तो बहुत आसानी से आप निकाल लोगे क्योंकि उसमें ऑप्शन दिखाना रहता है, उसमें आपको बनाना नहीं रहता है। तो आपको ढूंढना क्या है, compound sentence अगर उसने पूछ लिया तो आपको ढूंढना है कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, complex sentence उसने पूछ लिया तो आपको ढूंढना है सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, आपका काम आसान हो जाएगा। अगला दिया गया रिलेटिव प्रोनाउंस और रिलेटिव एडवर्ब से भी इनका हम प्रयोग करके क्या बनाते हैं, compound sentence बनाते हैं। देखते हैं क्या होता है। तो जैसा कि आपके सामने लिखा गया है, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन चार प्रकार के होते हैं। Number first cumulative conjunction, number second adversative conjunction, number third alternative conjunction and fourth illative conjunction. देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि ये किस किस तरह के सेंटेंसेस को जोड़ने में काम आते हैं। जब आपके दो सिंपल सेंटेंस समान भाव के हों, जैसे मान लो मैं एग्जांपल देता हूं, जैसे लिखा हो कि Sita Sita is a good girl, ठीक है, क्या लिखा गया है, Sita is a good girl. फिर लिखा गया है Sita is an intelligent intelligent girl, ठीक है। तो ये दोनों कंडीशन में आप देख रहे होगे कि ये पॉजिटिव रिस्पॉन्स कर रहे हैं दोनों सेंटेंस, ठीक है। तो जब हम इन दोनों को जोड़ेंगे उस समय के लिए हम क्यूमुलेटिव कंजंक्शन, जिसे वृद्धि कारक कहा जाता है, मतलब ये दोनों अगर इस कंजंक्शन का यूज करें तो ये सेंटेंस अपने आप जुड़ के एक बड़ा सा सेंटेंस हो जाता है। उस समय जब हमारा समान भाव हो, समान भाव मतलब देखो यहां से भी आपका पॉजिटिव वाली फीलिंग आ रही है और दूसरे सेंटेंस से भी कौन सी आ रही है, पॉजिटिव वाली ही आ रही है। तो ऐसी कंडीशन में हम किसका यूज करते हैं, क्यूमुलेटिव कंजंक्शन का। देखो यहां पे विरोध आ गया, तो ऐसी कंडीशन के लिए हम कौन सा एग्जांपल लेते हैं, जैसे मान लो लिखा गया हो he is he is poor, ठीक है, उसके बाद दूसरा सेंटेंस लिखा गया है ही इज हैप्पी। तो देखो जो गरीब है वो खुश है, ऐसा थोड़ा सा विरोध होता है, इसमें पॉजिटिव है इसमें निगेटिव है। गरीब होना अच्छी बात नहीं होती है, ठीक है। तो गरीब बात ही बात यही होती है कि गरीब पैदा होना बुरी बात नहीं है, गरीब मर जाना बहुत बुरी बात है। तो सबसे बड़ी चीज यही है कि यहाँ पे दोनों में आपको अपोजिट यानी विरोधाभास मिल रहा होगा, इसीलिए ऐसी सेंटेंसेस को जोड़, जोड़ने के लिए एडवर्जेटिव कंजंक्शन का यूज करते हैं। दोस्तों बहुत ध्यान से समझते रहिएगा, क्योंकि जब मैं कल आपको सेंटेंसेस करवा रहा होऊंगा तो आपको सारी की सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, सब कुछ समझ में आने लगेगा। आज मैं आपको introduction इसीलिए दे रहा हूं कि कल हम करेंगे क्या, ठीक है। तो समान भाव जब होता है तो उसके लिए हम क्यूमुलेटिव कंजंक्शन याद रखो, हिंदी भूल जाओ, आपके एग्जाम में English आती है। तो समान भाव के लिए क्यूमुलेटिव, क्यूमुलेटिव से आपको खुद समझ में आना चाहिए कि ये समान भाव को रिप्रेजेंट कर रहा है। और देखो एडवर्जेटिव मतलब ये विरोध को रिप्रेजेंट कर रहा है। अल्टरनेट का मतलब क्या होता है, आप लोग बोलते हो ना कि सर अल्टरनेट कर दीजिए, मतलब एक के बाद एक, मतलब विकल्प होना चाहिए उसमें। तो देखो यहाँ साफ लिखा गया है, दो भिन्न भिन्न विकल्प देने दिखाने वाले वाक्यों को जोड़ा जाता है। जब दो वाक्यों में विकल्प आपको अलग अलग दिखे, ठीक है, जैसे जैसे समझिएगा, या तो यहां या तो अंदर आ जाओ, मतलब लिखा हो कम इन, या तो बाहर चले जाओ, गो आउट। तो देखो यहां पे क्या हो गया, आपको क्या मिल गया, आपको दो सेंटेंस ऐसे मिले हैं तो जिनमें आपको ऑप्शन चूज करना है, विकल्प चूज करना है। तो ऐसे सेंटेंसेस को जब हम जोड़ेंगे दोस्तों तो उसके लिए हम अल्टरनेटिव कंजंक्शन का, जैसे हमने पढ़ा ना, या तो यहां या तो वहां, तो आइदर और नाइदर नॉर, ऐसी चीजें आप सुने होंगे, तो ऐसे कंजंक्शन का हम यूज करेंगे इन सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए। इलेटिव कंजंक्शन क्या होता है, बहुत ध्यान से समझिएगा, परिणाम सूचक होता है, जिसमें क्या लिखा गया है, निष्कर्ष निकालना। जैसे अगर लिखा रहा है ही इज इल, ठीक है, ही इज इल, और दूसरा सेंटेंस लिखा रहा है he can not go to school, he can not go to school, तो आपको खुद समझ में आ गया कि वह स्कूल क्यों नहीं जा रहा, उसका रीजन क्या है, उसका निष्कर्ष ये निकलता है कि वो क्या है, बीमार है। तो ऐसे सेंटेंसेस को जब हम जोड़ेंगे दोस्तों, ऐसे चीजों को जब हम जोड़ेंगे तो यहाँ पे हम यूज करते हैं सो का, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, तो हम यहाँ पे सो को यूज कर करके, यानी सो एक ऐसा कंजंक्शन को यूज करके हम यहाँ पे इन दोनों सेंटेंसेस को जोड़ देंगे। तो आई होप आपको ये सेशन समझ में आया होगा। नेक्स्ट टाइम से हम क्या करने वाले हैं, कल के आपके इस वीडियो में ये चारों सेंटेंसेस जो आपके सामने लिखे गए हैं, चारों टाइप्स ऑफ जो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है वो खत्म हो जाएंगे। बट मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप प्लीज कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन का वीडियो देख लीजिए, क्योंकि वहां को देखने के बाद ही आप इसे जोड़ पाओगे, नहीं तो मैं कल जोड़ूंगा तो आप कहोगे सर हमें समझ में नहीं आ रहा है, पता नहीं क्या करे जा रहे हैं आप, ठीक है। तो आप इन चीजों को देख लीजिएगा और हाँ, सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन भी पढ़ लीजिएगा, जिससे आपको फायदा मिले। और एक बात जरूर से कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको जो मैं ये सेशन शुरू करने वाला हूँ 299 का, ये कैसा लगा, जिसमें अभी मैं पूरी ब्रीफ नॉलेज दूंगा कि उसमें क्या-क्या चीजें मिल सकती हैं। मैं एक दिन इसके ऊपर पूरा का अच्छे से वीडियो बना के आपके सामने आऊंगा लाइव सेशन में, तो उसमें मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या चीजें आपको मिल सकती हैं और आपके क्या फायदे हो सकते हैं उस कम से कम प्राइस में, ठीक है। तो प्राइस मैटर नहीं करता, मैटर करता है हमारी नॉलेज, हमारा बैक ना लगे, सबसे अच्छी चीज तो ये होती है, बस हमारे बैक से चीजें बच जाएं, हम नंबर पा जाएं, अच्छा खासा पास हो जाएं, और क्या चाहिए। बाकी पैसे तो आप सोचो आपके जितने भी प्राइवेट कॉलेज होंगे, जब वो मांग लिए ना 5000 तो आपको ले जाके दे देना पड़ता है।
आपको कुछ नहीं करना है, लेकिन यहाँ पढ़ने के लिए हमें ये पढ़ने के लिए हम आप लोग, मुझे पता है आप लोग पैसे के चक्कर के लिए नहीं सोच रहे हो, आपको चीजें अच्छी मिले तो पैसे देने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मैं आपको बताऊं, अच्छी चीजें ना फ्री में नहीं दी जाती हैं। यूट्यूब पे बहुत सारा कंटेंट है, लेकिन जिस तरह से मैं सीरीज बना के डाला हूँ English का, उस तरह से शायद कोई कंटेंट कहीं प्रोवाइड करा रहा हो, इसलिए थोड़ा सा टाइम लगता है दोस्तों। अदरवाइज मुझे भी ऐसे डायरेक्ट पढ़ाना होता तो मैं क्वेश्चन को लाके आपके सामने रख देता, मैं उसको जोड़ के बता देता, आप लोग भी रट्टा मारो। तो ये काम नहीं करना है, अच्छे से पढ़ाना है, अच्छे से आपको नॉलेज देनी है। तब तक के लिए थैंक यू, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.